जाब भी आडियो बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोतियानू फते अजगार दिहाँ जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते किताब वीवी सदी दी सिख राजनीती पाग तीजा पना नंबर सैंती सिख लीडर्शिप दा सदान तक नजरिया किना खरा किना खोटा सिख लीडर्शिप जाद फिरकू नुमाइंदगी दे असूल दी जिनून दी पदर ते विरोत्ता का रही सी अते कलकत्ता विखे दसंबर उनिसो अठाई नेरू रिपोर्ट दी त्यारी सबंदी बुलाई सर्ब पार्टी कांफरंस विच एहे मांग कार रही सी के फिरकू पनेनु किसे वि शकल जां किसे वि हालत विच पारत दी पावी नीती दा अधार नहीं बनाया जाना चाहिदा ता ओहो जारा तौरते एक काट ग्यंटी वर्ग दी नहीं सगों बहु ग्यंटी वर्ग दी बॉली बोल रही सी की एहे हरानी वाली गाल नहीं जापदी के एक अजेही कम्यूनिटी जिस दी सारे देश अंदर वसों दो फीस दीतों वी कट अते पंजाब अंदर बारां फीस दीतों वद नहीं सी अते जिस दी किसे एक वी जिले अंदर बहु गिंती नहीं सी अते जो 1909, 1912 ते 1916 दीयां चोना विच निगूनी कट गिंती होन करके बुरी तरा मात खा चुकी सी उस दी लीडर्शिप फिरकू नुमाइंदगी नू सिदान तक तौर ते ही रादकार्न अते वखरे कम्यूनल चोनखृत्रां दी बजाए सर्वसाँजे चोन खेत्रां दी असूल नू बिलंद करंदी राट लाई जा रही सी बहुग गिंटी वर्ग वल्लों ता जेही पजीशन लेनी समझ चौंदी सी प्रंतुई काट गिंटी वर्ग वल्लों अपने ही हित्तां दे ओल्ट जेही पजीशन लेन दी वजा की हो साकती सी जेकर सिख लीडर्शिप जिस विच हर वनगी दी लीडर्शिप शामल सी वल्लों परशाशनी सुधारां दे मसले प्रती अपनाई समुच्ची पहुँच दा पडचोल मां अधियन कीता जावे ता इस सुवाल दा जुआब सैजे ही मिल जावेगा जितों तक सिख तरमदी हिंदू मातनाडों वकरी ता आर्मक पशान दा सुवाल सी उस बारे सिख लीडर्शिप अंदर कोई सदान तक कचोड़ा जाँ दुविदा नहीं सी एह ता आर्मक चेतन ता उसने सिंग सवा लहर कोड़ों ग्रहन कीती होई सी इस करके जिनाचिर लड आई इस तरमक सब्याचारक मुद्दे तक सीमत रही उन्नाचर सिख लीडर्शिप अंदर कोई सदान तक डावा डोलता जा थेडकन नहीं आई पर जियों ही परशाशनी सुधारा दा छेडा छिड़ पैन नाल मसला राजसी रंगत अक्तियार कार गया ता सिख लीडर्शिप अंदर सिदान तक अस पश्टता ते डावा डोलता दे चिन परगठों लगे हुण मसला निरा सिख पांथदी वकरी तार्मक सब्याचारक पशान दा नहीं सी रह गया सगो नाल ही इस दे आर्थक ते राजसी हित्ता दी सरख्या दावी बन गया सी सिख लीडर्शिप लई एह कार जिन्नवा नवेकला सी अते बे पेता वी जिन्नाचर लड़ाई तार्मक ते सब्याचारक खेतर तक सीमत रही उन्नाचर इस विच्चों मुस्लम सैक्टर तकरीबन मनफी रहा सिख पांथ दा इसलाम मी पाई चारे नाल तार्मक सब्याचारक पशान दा कोई चगड़ा नहीं सी एह चगड़ा केवल ते केवल हिंदू वर्ग नाल ही सी पर जद लडाई राज सी खेतर अंदर दाखल हो गई ता इस नाल लडाई दे समुच्ची व्याक्र नहीं बदल गई पहला सिख कौमनो खत्रा इक वर्ग हत्थों सी पर शाष्चनी सदरा दा च्छेडा च्छड़न नाल सिख कौमनो हिंदूआ दे नाल ही मुस्लिम वर्ग वाले पास्यों वी वड़ा खत्रा दिखाई देन लगा पंजाब अंदर क्योंकि मुस्लिम वर्ग बहुग इन्ती विच सी इस करके नुमाइंदगी दे सिदांत ते अधारत नवी राज पर नाली दे होंद विच आउन नाल सिख लीडर्शिप नू पंजाब अंदर मुस्लिम वर्ग दा राजसी गलबा स्थापत होंदा दखाई द इस करके सिख लीडर्शिप दा सारा जोर इस आफत नू टालन वाल उलर पया उसनू इस गलदी बहुती चिंता ना रही के पारतंदर हिंदू बहुग इन्ती दा राजसी गलबा स्थापत होंदा कट इन्ती वर्ग नाल की बीतेगी उस दा दृष्टी बिंदू पंजाब तक सुंगड की रह गया ते पंजाब अंदर मुस्लम वर्गनू राजनी तक सरदारी हत्याउन तों वर्जना उस दी एक मातर चिंता ते एक नुकाती प्रोग्राम होने पड़या इस तो बाद उस दा हर नीती पैंतड़ा एक्थों ही नरदार्थों लगा इस तरह सिख लीडर्शिप अपनी अन्नी मुस्लम दुश्मनी सदका एक अजे ही नकार्तमक राजनीती दी पटड़ी उते जाचड़ी जिते हो ठीक अते गल्त विचका अर्निखेडा कारसकन दी स सम रथा ते सुद्ध बुद्ध ही खो बैठी चाहिदा एहे सी के सिख लीडर्शिप परशाशनी सुदारां दे समुच्चे वर तारे दा गहर गंबीर विचलेशन कार दी अते सिखी सिदांता ते सिख कौम दे बुन्यादी हित्ता नु मद्दे नजर राख देया होया पारत अंदर पच्छमी तर्ज दी जमहूरी राज पर नाली अपनाओन दा अर्थ एथे हिंदू वर्ग दा राज सी गलबा स्थापत करना होगा ओ पारत दी समाजी विवस्था तों एड़ी अनजान नहीं सी के इनी गलवी ना समझ सकती के हिंदू वर्ग दा राज असलि जान दे वर्गां दा जीना होर वी मुहाल कार देवेगा क्योंकि हिंदू सवर्ण जातियां दे हाथ विच राज सी सत्ता आजान नालोना दा जात पाती गरूर ते फतूर सत असमानी जाजडेगा एही कारन सी के कांग्रस दी अगवाई हेठ जियों जियों हिंदू वर्ग करूर व्यंग ही किहा जाना चाहिदा है कि शानदार ब्राह्मनवाद विरोधी परंप्रामा दी माल्क सिख लहर राज सी खेतर अंदर इना दोनों ब्राह्मनवाद विरोधी तारा आवा नालों पूरी तरा अलग थलाग होके रह गई मुस्लिम वर्ग नालता सिख लहर दे विरोधा दी समझ आउधी है जिनानों हिंदू आगुआ ने अपनी मतलव पूर्ती लई राज के वर्तिया प्रंतु अजादी दी लडाई दे समुचे अमल दोरान जेही इक वियुदार नहीं मल दी जाद सिख लीडर्शिप ने दलत पाईचारे दे खच्छेयां ते पावनावानू दिली पदर ते महसूस करके उस नाल राज सी नेटा काइम करन्दा सुचेत अते सुहर्द यतन किता हुए उल्टा सगों होया एहे कि जाद दुजी गोल मेज कांफरेंस मौके उनी सो बती डाक्टर पीमराव अम्बेद कर पहल कदमी ते सबना काट गिंटी तार्मक पाईचारेयां हते दलत वर्गांदा विशाल सांजा मुहाज बनाके सर्ब सांजा राजसी पैंतड़ा उबारंदा यतन किता गया ता सिख नुमाइंदिया ने अपने आपने आपनो इस मुहाज नालों अलाग कार लेया असल विच्च हिंदू लीडर्शिप सिख आगवाँ दे मुकाबले कि ते वाद शातर ते बुद्धी माम साबत होई उसने राजसी खेतर अंदर लडाई लड़न लेया अपने पहले सिदान तक हथेयार नो लिश्का सवार के नवारूप दे लिया जिमें हो पार्ती मूल दे सबना तर्मा नो विशाल हिंदू पाईचारे दांग कै के हिंदू वाद दे खारे समुंदर अंदर जजब कार लेयन दी युद नी तक पहुंच अपना के चाल रही सी उमें उसने पैदा हुई नमी स्थिती ते लोड नो मुख राख दे होया प इंग्रेजां कोडों राजसी सत्ता हथे ओन दे संगर्श विच इस्तिमाल कीता जासके दुज्जा उनानू मुख तारा अंदर खिच के उना दा पार्ती करन कारदता जावे जिस दा सिद्धा ते साफ अर्थ एह सी के इना गैर हिंदू वर्गां दे लोकां दे मना अंदर जो अपो अपने पाईचारियां प्रती मुख ते शर्दा दियां पावनामा हन उनानू इक कल्पत पार्ती कौम प्रती शर्दा दे जजबे हेट दबादता जावे पार्ती कौम दा एह अडंबर हिंदू वादी ताकतां दे आतम साती तार्मक पैंतडे दाही राजसी रु जन सी गैर हिंदू तार्मक वर्गां दे हिंदू करन नू पार्ती करन दाही नवा नाउं दत्ता गया सी बुन्यादी तत ओही सी एहे ओह नुक्ता सी जित्थे सिख लीडर्शिप बूरी तरा मात खा गई हिंदू वादी ताकता वलों पार्ती कौम वाद दा नमा विचार तारक हत्यार लिश्कौन अते लहरों दी देर सी के दहाक्यांतों तार्मक खेतर अंदर हिंदू गल्बा प्रस्तिवरुद सक्त जान्स दांतक लडाई लाड़ती आ रही सिख लीडर्शिप राजसी खेतर अंदर एक दम मुद्दे मू जाड़िगी इक विजेहा परमान नहीं मिल्दा जिस्चों सिख लीडर्शिप वलों पार्ती कौम दी गुमरा करू तारना ते इस पिछे काम कार दे हिंदू मनसूब्यानों शाक्कते परचोल दी निगानाल देखन दे किसे यतन दा पता चाल इस दे उल्ट जेहियां दरजना उदारना ते सैंकडे ही हवाले दिते जा सकते हन जिना चों इस अती एहम मसले बारे सिख लीडर्शिप दी अग्यानता दी बहुत ही करूप तस्वीर उगड़ दी है कपूर्थला रियासते सापका वजीर सरदार संत सिंग जो चीफ खासा दवान दी जानी पशानी हस्ती सन अते जीना दी कसुल जी होई विदवान शक्षियत वज्जों खास कदर सी ने चीफ खासा दवान दी ही कहोर सरकरदा हस्ती पाई जोद सिंग बारे चापे गए अभिनंदन ग्रंथ विच इस मसले बारे अपनिया आते समुची सिख लीड जी के विदान विच वाख वाख वरगा दिया अड़ अड़ चोना नहीं होनिया चाही दिया क्योंकि इस नाल देश प्यार कट जानदा है अते हिंदोस्तानी कौमियत दे पाव पर फुलत नहीं होंदे इसे तरह पारत दे आजादी अंदोलन दौरान अते अजादी तो बाद वी हर मंच उते सिख कौम दी तरजमानी अते उस दे पाख दी वजाहत करन वाले सरदार उजल सिंग 1973 विच्वी हिक ठोक के कह रहे सान एहे गल कदे नहीं पुलनी चाही दी के अपने वाज बहका दी राखी दी चिंता दे नाल ही सिख हमेशा कौमी नजरिये देता आरनी रहे हन इते कौमी नजरिये तों सरदार उजल सिंग हुरांदा जो पाव है उस बारे किसे पुलेखे दी गुंजाइश नहीं सरदार सांत सिंग ते सरदार उजल सिंग देना कथना तो इलावा अजेहे होर सैंकडे हवाले दते जा साक दे हन जिना चो इह सचाई स्वे उजागर हुंदी है कि इस सदी दे शुरू तो लेखे अठमे दहा के तक हर वनगी दी सिख लीडर्शिप पार्ती कौम दी तारना नू सच कबूल करके चाल दी रही है अते अपने आपनो सचे देश पक्त ते कौम परस्त साबत करन लई सिख पाई चारे दे कौमी हिता नू ना सिर्फ नजर अंदाज सगों कई मौकियां ते ता शर्याम निलाम कर दी रही है गुर्दवारा सुदार लहर एक नवा मोड अपने उदेशा पक्खों गुर्दवारा सुदार तहरीक सिंग सबा लहर दाही जारी अमल सी जिमें पिछे जेकर हो चुका है कि अठारवी सदीच सिंगां उत्ते जोल्म वदन कारके गुर्दवारें दा प्रबंद उदासी संपरदाए हाथ चला गया इसनाल गुर्दवारें अंदर गुर्मत विरोदी रहो रिता ते अमल शुरू हो गए सिख राज वेले गुर्दवारें दे नाओं वडियां जगीरां ता लग गयां परेना दे प्रबंद लई कोई मर्यादा तैना होई सिख जीवन दे होरना खेतरा वांग गुर्दवारें अंदर वी ब्रह्मन वादी पर बामां दा बोल बाला हो गया उदासी महंता ने हिंदू परंप्रा मुताबक चेले पर्ती करने याथे अपने वार्स न्युक्त करने शुरू करते अंग्रेजां वेले जमीन मालकी दे कानुनना अंदर सोधा होन कारण बहते गुर्दवारें दी जाइदाद महंता दे ना हो गई नेरा निक्रन करके दे खेती चाई सुधारां दी बदौलत गुर्दवारें दी आमदन चो चोखा वादा हो गया निश्चित मर्यादा दी अन्होंद कारके इस नाल गुर्दवारा प्रबंद अंदर बे नियमिया अते महंता दे जीवन अमल अंदर वड़े विकार पैदा हो गई सिंग सबा लहर दी पर चार पसार नाल सिख पाई चारे अंदर पैदा होई नमी चेतना कारण शर्दालू सिख वर्ग नू महंता दा अचार विहार चुबन लगा सैजे सैजे गुदवारें दे प्रबंद अंदर सुधारा दी लोड़ दा एहसास जोर फाड़तो रहा कुझ जगा सिंगा ने कानूनी चारा जोई नाल महंता नू बदलना चाया पर अदालती सिलसला उल्जमा खरचिला ती नाल ही पक पाती वी सी इस करके सिख वर्ग अंदर अंदोलन वादी एजिटेशनल सोच अते प्रवर्तियां जोर फड़न लगिया इस नवे रुजा आंचों सिख राजनीती दी नवे शकल सूरत उबर के सामने आई 19 सदी दे आखरी साला दोरान सिख सबामा दी गिंती वीच वड़ा वादा होनाल उना दियां सरगर्मियां अंदर ताल मेल बठाउन लई किसे केंदरी सिख संस्था दी लोड खड़ी हो गई सी इस लोड नो पूरा करन लई 1902 विच चीफ खाल सदवान ना दी जथे बंदी होन विच आई इस बार सूख सिख संस्था दे ओदे दार तार्मक समाजी सब्याचारक ते सियासी मसलियां ते सिख पांथ दी तरजमानी कार दे सान चीफ खाल सदवान दी लीडर्शिप रईस वर्गां दे हत्था विच सी सुंदर सिंग में जीठियास दा बानीस कत्र बनेया ते 1901 तक इस ओदे ते बिराजमान रहा इस वर्ग दा सिखी दे सिदांता दी था सिखी दे बारी चिनना नालव देरे सरोकार सी इह वर्ग अंग्रेज हकूमत नाल टकराओ दे उक्का ही पाख विच नहीं सी असल विच इस मामले चीफ खाल सदवान दी लीडर्शिप सिख सबा लहर दे मोडियां दी सोच दे विरासत नों ही जारी रख रही सी इस दे विचार विच सिखी सुदार जा गुर्द्वारा सुदार दा कार्ज अपने आप विच सिख पाइचारे दे अंग्रेज हकूमत नाल विरोध जा टकराओ दा अदार नहीं सी बांदा ओह सगों इस मामले विच बरतानवी हुकमराना दी दया हम दर दी ते हमायत दियां उमिदा रख के चाल रहे सान ओह अंदोलन दी बजाए सरकार कोड बेंतियां मंग पत्तर अते लोड पैन ते अदालती कारवाई दा आसरा लें दी सोच अते सियासत दे तार नी सान अंग्रेज्यां दी सिखां प्रती युद नी तक पहुँच अंदर गुदवारें दी अते सिख पत्तवंते तेरईस वर्ग दी वड़ी एहमियत सी सिख जगत नाल राप्ता गंडन संचार स्थापत कारन अते उसनू अपने कंट्रोल हेट रखन लई ओह इना नू कारगर ओजार समझ दे सनू पामे उना सिख रही सांते सरदारां दी हमायत अते मदद नाल सिख पाइचारें अंदर अपनी चंगी पैंट बनाली होई सी अते उना नू फौरी किसे वड़े विद्रो दी कोई संभावना दखाई नहीं सी दन दी प्रंतु सिख कौम दी राज करें के लड मरें दी तरबियत नू त्यान विच रख देयां उह लगातार चौक सी वर्त रहे सां ओहो सिखां दे तार्मक पख प्रती खास तौरते सुचेच सां शिखी जजबेदी ताकत ते सबावी तंत्थ बारे ओहो जिनने चेंटन सां उनन्ने ही चौक सुछी सां इस मारा के जिधे आम करके ओह पार्ती लोकां दे तर्म अते तार्मक मामलियां विच्चे सिदी दख करन तो गुरेज करन दी पहुंच अपना के चाल रहे सन उथे सिख्छां दे मामलेच उखो अलग तरा वर्त रहे सन उना हिंदुआं ते मुसल्माना नो अपने तार्मक अस्थाना दी आप संबाल करन दी खुल पर दान किती होई सी इस विच सरकारी दखल दी कोई ववस्था नहीं सी रखी गई पर सिख्छां नो एहे खुल नहीं सी अठारा सो क्यासी विच्च ही के सीनियर बरतानवी अधकारी ने वाइस राए लॉड रिपन नो पतर लिख के आगा कारदता सी के सिख्छ गुर्द्वारियां दे प्रबंद नो हकूमती कंट्रोल तों बारी हथां सियासी तोर ते खतरनाक होवेगा सिख्छां दी शर्दा ते शक्ती दे सोमे शरी हर्मंदर साहिब दा परबंद सिद्दे सरकारी कंट्रोल ते निगरानी हेथ रखनली विशेश विवस्था कडी गई सी दर्बार साहिब दे मैनेजर सरबरा दी निगती सरकार वलों हों दी सी अते अमरे सरदा डिप्टी कमिशनर शरी दर्बार साहिब दी परबंद की कमेटी दा कानूनी हैसियत विच करता तरता सी शुरू विच पामे सिख जनता नोही गाल जादा चुब भी नहीं सी लागदी प्रन्तू सिंग सबा दे परचार अते सरगर्मिया दे असर हेथ सिख पाईचारे अंदर फैली तार्मक चेतना सदका उस दे मना अंदर इस सबंदी तिखे स्वाल शंके अते इतराज पैदा ह लगे उनी सो छे विच सिंग सबा अंदर ले गर्म दलिया दे दबा हिट चीफ खालसा दवान ने एक मता पास करके दरबार साहिब दा परबंद सिखां दी नुमाइंदा कमेटी हवाले करन दी मांग की थी बेशक चीफ खालसा दवान दे अग्वान ने अपनी सोच अते खसलत मताबक इस मते दी अग्गे कोई पैरवाई ना किती प्रंतु सिख जनता अंदर इह सोच अते जजबा लगातार तकडाई फार्दा चला गया समुचे देश अंदर बन उसर रहे नवे राजसी महौल दे असर हेट सिख पाई चारे अंदर नवी सोच अते नवियां पावनावा पैदा हों लगियां सिखा नो उना दे तार्मक मामले आज गैरां दी खास कारके सरकार दी दखल अंदाजी रड़कन लगपई अते इसनों ओहो कौमी अपमान दे रूपच देखन लगए फरवरी उनिस उन्नी विच पांथ सेवक ना दे सिख सप्ताहक पत्तर दी दरबार साहिब दे परबंद बारे हेट लिखी टपनी सिख पाई चारे अंदर पैदा हो रही नवी सोच अते रौँ दी परतीक सी पांथ सेवक ने लिखिया की दरबार साहिब उते खाल सेदा कोई कंट्रोल नहीं रह गया जो पेटा चाड़ दी है ओहो पांथ दी नहीं परबंद सिखां दे हाथ च नहीं की सिख एने जोगे वी नहीं के ओहो अपने तार्मक अस्थाना दी देख पाल खुद कार सकन एहो गल गुर्दवारा रकाब गंज दे मसले नाल वापरी अंग्रेजावलों कलकत्ते दी जगा दिल्ली नू राइता नीबना ओन दे फैसले नाल दिल्ली नू नवा रूप देंदा सलसला शुरू का दता गया वाइस रीगल अजोक के राश्ट्रपती पवन नू जान दी सडक दी चड़ाईवदा उनलई 1913 विच लोक निर्मान महक में ने रकाब गंज दी बाहरली कंदटा दती इसनाल सिख जगत अंदर गुसे दी लहर फैल गई सिख अपनी पर मुख नुमाइंदा संस्था चीफ खासा दवान कोडों असरदार कारवाई दी उमीद अते मंग करन लगे दवान दे अग्वाने अपनी रवायती सोच ते शैली मुताबक अधकारियानों बेंती पतर पे जण ते गालवात राही काईल करन दियां कोशिशां तो अग्गे ना कोई कदम पुटना सी ते ना पुट्टिया बरतानवी दिकारी सिख दवा अग्गे चुकनली त्यार नहीं सन पर इन्ने नू पहली संसार जांग छड़ पई इस नाल एहे मसला आरजी तोरते दाब गया जांग दे खात में नाल ही एहे मसला मुड उठ खड़ा होया सिख जनता टाई होई कांदनू मुड उसारंदी मांका रही सी पर अंग्रे सरकार हुकमरानी हैंकड कार किया अपनी पुजीशन तों पिछा हटन लई राजी नहीं सी चीफ खाल सादवान दे आगू अपनी रवायती सोच अते पैंटडे तों इदर उदर होन ली तियार नहीं सन इस नाल सिख लीडरिशिप दा इही वर्ग सिख जनता दे मनों लथना शुरू हो गया पारू सिख रों सरकार नाल करारे हथी निप्टन दे हाक विच सी इस दा पर मान इस गाल तो मिलदा है कि जदल हो अरतों छापदे अकाली नाओ दे सिख अखबार दो स्तंबर उनिसो वी विच सरदार सरदू सिंग कविशर वलनों इहे अपील पर काश्ट होई के रकाब गंज दी कंदनू मुड़ खड़ी करन लई पांथनू एक सो सिरलत योदियां दी लोड है ता एक सो दी जगां तुरंत सात सो मरजीवडे मिदान विच नितराई अनेका सिंगा ने अपने खून नाल चठियां लिखके पे जिया 1918 विच सियाल कोट विखे बाबे दी बेर गुर्दवारे दे महंत दी मौत हो जान परंत विरासता चगड़ा उठ खड़ा होया गुर्दवारे दे प्रबंद अंदर सुधार ले और दा विचार सिख जगत दे वड़े हिस्सें अंदर फैल चुका सी इस दे असर हेट जगां जगां सुधार वादी तात गुर्दवारे दा परबंद सिख संगतां दे हाथ दें दी मंग उठाउन लगे बाबे दिबेर गुर्दवारे दा परबंद सिख संगतां दे हवाले करं दी मंग काफी जोर फड़ गई सिंग सबा लहर दे कार कुना ने इस सबंदी मते पाई अधकारिया नो याद पतर दते कानून दा आस्रा भी लेया पर उना देह सारे यतन नहफल होके रह गए इह कोई कली कैरी कटना ना रहके उस वेले दा आम वरतारा ही बाण गया सी गुर्तामा दा परबंद सुधारन अते प्रिष्ट महंता नो लांबे कारके गुर्दवारया नो सिख संगता दे हवाले करन दी मांग थां थां उठन लाग पई जल्दी ही एहे रुजान एक ताक्तवर लहर दा रूप अक्तियार कार गया इस नाल सिख कौम दे अंग्रेज सरकार नाल रिष्टे अंदर वड़ी तबदीली दा अधार त्यार होन लगा अंग्रेज हाकम ते रवायती सिख लीडर्शिप दोन्नों ही इस कटना करमतों डाड़े फिकर मांदसान पर कटनामा दे वहन मूरे उना दी कोई पेश नहीं सिचाल रही उन्ज देख्या जावे ता गुरद्वारा सुधार लहर दा सुबावक वहन सरकार विरोधी कट अते हिंदुवाद विरोधी जादा सी इस दा असली उदेश ता गुरद्वारे अंदर पर चलत हिंदु रोह रितां दा खात्मा करना सी सिख तरम दी हिंदु वाद नालों वक्री पच्छाण ते सुतंतर हस्ते जतौन वास्ते वक्री सिख पच्छान नो खोरा ला रहे हिंदू वादी अमला ते रोक लोनी जुरूरी सी गुर्द्वारेयां दा डेरेयां खाडेयां नालो निखेडा करना जुरूरी सी अजेहा कीते बगैर सिखी दे हिंदू तरम नालों निखेडे दा कार्ज पूरा नहीं से हुंदा सिंग सबा लहर ने इस दे लई लोडिन दा विचार तारक अदार तियार कादता सी सिख पांथ अंदर जियों जियों इहे चेतना तिखी हुंदी गई त्यों त्यों गुद्वारे अंदर पर चलत हिंदू वाद दी अमला दे विरोध दियां पावनावा जोर फार्दियां गया अमरिसर दरबार साहिब अंदर दुख पंजनी बेरी दे सामने वाली कमरेच बहोप जावावाली खडगतारी देवी दी मूरत जिस विच गुरु गोबिन सिंग जीनु देवी सामने नंगे पैरी अधीनगी नाल खड़े दखाय गया सी, पता नहीं किनने चिरांतों बरदाश्ट हुन दी आ रही सी पर सिख पांथ अंदर नवी चेतना विक्सत होन दी देर सी के दरबार साहिब वरगे केंदरी तार्मक अस्थान अंदर जेही गुर्मत विरोधी रीत सिख समवेदनानू कंडे वांग चुबन लग पई इसे तरह हिंदू वादी अंसरावलों दुख पंजनी बेरी हेट हिंदू मूर्तिया सजा के उना दी पूजा अरंबन दा कर्म सिख तरम अंदर हिंदू वादी कुस पैठ करन दी गिणी मिथी चाल वजों देखिया अते निंदिया जान लगा एहे हरकत इनी पड़का उसी के दरबार साहिब दे मैनेजर अरूर सिंग नू जो खुद सिखा नू एक हिंदू फिरका मन्यंटे पर चारन वालेयां चों सी चीफ खासा दवान दे जोर पाउन ते दो मैई 1905 नू दरबार साहिब अंदरों इना हिंदू मूर्तिया नू तुरंत हटाउन दा आदेश जारी करना पया आरिया समाज जो खुद मूर्ती पूजा दी कटड़ विरोत्ता कालदा सी ने इस आदेश दी तिखी मुखालफत कीती अखे इसनाल हिंदू सिखादे सबंदच तनाओ पैदा होगा आरिया समाज जी ने 13,000 दसखत करवा के सरकार नू पेजी पटीशन अंदर फरयाद कीती के ओह हिंदू मूर्तिया नू मुडबहाल करवाई इक 11 मेंबरी वफद महराजा नबा कोल पेजिया की ओह अपना असर रसूख वर्त के अरूर सिंग नू इह आदेश वापस लैनली मनाई आरिया समाज दा इह विरोध सगों उल्ट उपजाओ थाबत होया इस नाल सिख पंथ अंदर वक्री पिशान दी चेतना दी तार होर तिखी होगे हिंदू समाज अंदर ले को जो हिस्से सिख पाईचारे अंदर जोर फाड़ रहिया इना वक्रे पंडिया पावनावातों डाडे प्रिशान अते चिंता तुरसन खासकार के सनातनी वर्ग जो पार्ती मूल दे सबना तार्मक मतां ते फिरक्यां बुद्ध, जैन, सिख आदी नू हिंदू वाद दियां ही वन गियां मित के चालदा सी अते गैर पार्ती तर्मा इसलाम ते इसायत खिलाफ अपने फिरक्याद अंदर इना सबना पार्ती तार्मक मतां ते फिरक्यां दी मजबूत यक जहिती दी समझ अते सेद दातार्नी सी सिख तर्म दी हिंदू वाद नारों वक्री पिशान जताउन दी कोशिश इना हिंदू वाद दी ताक्तां दे उदेशां दे गिंतियां मिंतियां विच्च वड़ा विगन पारही सी इसकार के इहे ताक्तां सिख पाई चारे दी सोच अते रुजाननू गैरी चिंता दी नजर नाल देख रहिया सन अते इस दा कोई उपाला बरहिया सन सिख पा इचारे दा बरतानवी हाकमा नाल तिखा हो रहा टकराओ इना हिंदुवादी ताक्ता दे इना मन्शेयां ते मन्सूबयां दे अनुकूल बैठता सी इस नाल इकता सिख लीडर्शिप अंदरला अंग्रेज पगत वर्ग चीफ खासा दवान ते होर रईस तत जो वक्री सिख पचान उत्ते खास दब दे रहे सन सिख पा इचारे चों खुद बखुद अलग थलाग हुंदे सन दुज़ा अंग्रेजा नाल टकराओ दे तिखा हो जान दी सूरत विच सिख कौम दा हिंदू वर्ग नाल विरोध अपने आप ठंडा पिंदा सी तिज़ा इस नाल हिंदू वादी ताक्ता दिया विशाल हिंदू एकता साकार करन अते इस दे आसरे पाती राज पाग दी वाग दोर संबालन दिया राज सी मुरादा पूरिया हुंदिया सन इस वज़ा करके इह हिंदू वादी ताक्ता गुर्द्वारा सुधार लहर दे उदेशां ते टीचे अंदर अच्छो पड़े ही तबदीली कार देन अते इस दे हमले दी तार हिंदू वाद वलों मोड के अंग्रेज सरकार वाल पूहा देन दी सोच अते इच्छा पाल रह अपनिया इना इच्छावा नू हकीकत विच पल्टन लई इह टोकवें मौकेयां ते बहानियां दी तलाश विचे सन जिवें के अग्गे चालके देख्या जावेगा उनना अजेहे गनीमत मौके अते बहानियां छेती ते सुखालियां ही जुड़ गए इना ताक्तां चे हिंदू महा सबात आर्या समाजी कटडवादी हिंदू संगठना तो लेके कांग्रस पार्टी अंदर ले कुझ उदार वादी हिंदू तात जिनादा सर्गना महात्मा गांधी सी वी शामल सान सिख लीडर्शिप अंदर ले रवायती हिस्से किसे वी सूरत अंग्रेज सरकार नाल टक्राओ दे पाखविच नहीं सन निरा पुरा अपने अंग्रेज पगत खासे करके ही नहीं वद अपने विचार तारक नजरीय करके उननू सिख कौम वरगी निगूनी कट गिंती दे सरा पैन नाल वड़े खतरे ते तबाही नजर आउंदी सी इसकार के हो सिख कौम दी पलाई दी सुहर्द पावना चोहीं सिख पाई चारे अंदर पैदा होन वाली टकराओ वा दी सोच अते रुची नू थाएं मौन्दा ला देन दी समझ अते सेध अपना के चाल रहे सन 1914-15 विच गदर पाटी दी अते बाद विच बबर अकाली लहर समेत सबना सरकार विरोधी हंसक रुजाना दी कटड मुखालफत नू निरापुरा चोड़ी चुकपणा कैके निंदन दी बजाए इस दृष्टी कौन तों वी देखन दे समझन दी लोड है वीवी सदी दे दुजे दहा के दोरान हालत अंदर वड़िया ते बहुगुण तब दीलिया वापर गईया जिना ने सिख राजनीती नू नवा मौड दे दता पहली संसार जंग दोरान पारदिया कुझ राजसी ताक्ता ने बरतानवी हकूमत दी हमायत इस उमीद नाल कीती सी के जंग तो बाद उना दे हितां दा ख्याल कार दिया होया उना दिया वाजब मंगा ते शिकायता होते हम दर्दी नाल विचार कीती जावेगी पर अजेहा कुझ नवापरिया जिस सदका देस अंदर आम करके बरतानवी हकूमत वरुद नाराजगी दा महाल बाण गया पंजाब अंदर जंग दोरान बरतानवी हकूमत नो बहुत वड़ा समर्थन मिल्या सी लग पग सारे तार्मक फिर्किया दे रईस हैसियां खास करके वड़े सिख अते मुस्लम जम्यदारां सिंग सबामा चीफियां महंता सेवदारां रियास्ती राज कराणेयां सरदारां जैल दारां ने अपना असर रसूख वर्त दिया होयां वड़ी पदर ते फौजी परत करवाई जंग दे शुरू चेही पंजाब अंदरों एक लखत उपर जवान परती होया जंग दे खात में तक इकले सिखांदी परती लखतों उपर पहुँच गई सी पंजाब अंदर हर अठाइमा व्यक्ति फौज विच सी सिख रई सवर्ग नो इह पका पर उसा सी के जंग तो बाद बरतानवी हाकमा वलों सिख कौम दिया से वावाँ दा मुल जरूर तार्या जागेगा अंग्रेज हाकमा ने मुल तार्या ता जरूर पर अपने ही अंदाज विच उना सिख सरदारां पतवंतियां अते महंता सेवा पर दान ते सिखा नू हिंदू कहन वालेयां दा सरगना सी नू चार सो एकड़ दी जागीर राजे दी उपादी अते सोड ओफ आनर नाल सन्मानत किता गया वद परती वाले पिंडा ते इलाकियां दा मालिया कटा दता गया ते जंगी को लाटियां वेटरंज नूवी जमीन ना अलाट कर दतियां गया पर जित्थो तक आम सिख पाई चारे दियां पर मुखता आर्मक ते राजसी मंगां दा सबांद सी उना प्रती हकूमती रवयेच कोई तबदीली ना आई हर जगा सरकारी अधकारी अपने पिठु महंता सेवादारां दा पाखपूर रहे सान परशाशनी सुधारा ते लखनव पैक्ट दी रोशनीच सिखा वल्लों जो अपनी उच्चित नुमाइंदिगी दी मांग किती जा रही सी उस परती अंग्रेज हकूमत वल्लों बराबर अपनी बेवसी पर गटाई गई रकाब गंज गुर्द्वारे दा मसला उमें खडा सी इस नाल आम सिख जनता अंदर अंग्रेज हकूमत वरुद रोस ते बगानगी बाद दी जा रही सी दुझे पासे रवायती सिख लीडर्शिप अंग्रेज हाकमा प्रती अपनी सोच ते रवये अंदर कोई तब्दिली लियों दे रोवच नहीं सी रईशा सरदारां पत्वंतियां दी अंग्रेजां प्रती वफादारी जागीरां उपादियां इनामा ते सनमानना दी बुर्की नाल वदफुल के पिठु पुने दी प्रवर्ती च तब्दील होगे अंग्रेज हकूमत वल्लों सिख समाज अंदर सुचेत रूपच बीजे बुर्की दी सियासत दे इना बीज्जांदा कोडा फाल सिख कौम नू वार वार लगातार चखना पेंदा रहा ओदियां तरक्कियां कुर्सियां ठेकियां ते पर्मिटा आदी लई हाकमा गे विछ जान दी एहे परत आज वी बद सतूर जारी है कुर्बानी ते सुरम गती दे जजबे दे नाल ही खुद प्रस्ती दी एहे जहर वी सिख कौम दे खून चराल गई जां रलादती गई है इस दे ब्रो बराबर ही पंजाबी लोकां दे कुझ वर्गां अंदर अंग्रेज विरोधी पावनावा दियां कुझ होर तारावावी वागरिया सन 1914-15 विच पंजाबी प्रवासियां जिनाचों वड़ी गणती सिखा दी सी ने पार्ती फोजांदर बगावत आसरे देश अंदर गदर मचा के जांगच उलजे बरतानवी हाकमा कोडों देश आजाद करवाउन दी योजना बनाई पंजाब दे लोकां खासकार के पेंडू सिख पाई चारे दा सहयोग इस योजना दी केंदरी टेक सी अजादी दे जजबे नाल सरशार गिन्ती दे गदरी लोकां ने पंजाब दे पिंडा अंदर गदर दा सुनेहा पहुंचाओं लेई पर चार सरगर्मिया चलाईयां प्रन्तू पेंडू सिख पाई चारे ने इस पर चारदा कोई खास हुंगा राना परया लोकां दी हमायत तों विर्वी अते जथे बंदक पाखतों बेहद कच्ची एह लहर हकूमती जबर मूरे बौता चर ना टिक सकी इस लहर दे सरकरदा आगुआ नू जांता फांसी दे देती गई हते जां काड़े पानी वरगियां सक्त सजामा दे देती गई हते पंजाब दे पड़े लिखे दरम्याने वरग उते गदरी आगुआ दियां इना कुरबानिया ते सरकारी जल्मादा गेरा असर होया उना अंदर आजादी दियां पावनामा पर फुलत होईया ते बरतानवी सरकार वरुद रोस ते गुसे दी के लहर जही पैदा होगे सिख समाज अंदर ले रवायती हिस्याँ वल्लों इस मामलेच अपनाए अंग्रेज पगतवतीरे ने रवायती सिख लीडर्शिप नू आम सिख जनता चों अलग थलग करन विच सहाई रोल न बाया इसे दुरान उनिस उन्नी विच पंजाब दे कुछ वर्गा अंदर रोल्ट एक्ट दे ना ना जाने जान दे काले कानून ना विरुद रोस दी लहर फैल गई गांदी ने इस रोस पावना नू विशाल अंदोलन दा रूप देन लई पंजाब विच एक विशेश कमेटी बनाई पर एहे रोस लहर मुखत और ते शैरी मद वर्ग तक ही सीमत रही पेंडू सिख वसों इस एजिटेशन विच खास रुची नहीं सी लह रही उस वेले तक पंजाब अंदर कांगरस दा कोई जन तक अधार नहीं सी पेंडू खेतर विच ता उक्का ही नहीं पंजाब देक कांगरसी अगू दुनी चांद दे शब्दाच शुरू दार विच पंजाब अंदर कांगरस एमे गिंती दे छुटियां मनोन वाले लोकां दा बौधिक मन पर चामे ले जोड मिला ही सी जिसनू कौमी चेतना केह जन्दा सी उस दा असर छोटे मदवर्गी के रे तक ही सीमत सी आम सिख जन्ता जादा करके अपने तर्म अते पांथ दे मामल्या विच ही रुची पर गटा रही सी गांदी इस हालत ते खोश नहीं सी उस सिख जन्ता नू खास करके पेंडू सिख वर्गनू बरतानवी हकूमत प्रती वफादार सिख सरदारा चीफियां ते शाही सिख कराणियां दे असर हेठों कड के अजादी संगराम दी मुखतारा अंदर खिचले ओन ले तहू सी असल विच गांदी नैरू अते दूसरे हिंदू कांगरसी लीडर सिखा दी गुर्दवारा सुधार लहर दी विचार तारक मार्ग दिशा ओरियन्टेशन ते टिड़ों खोश नहीं सान उना दा बड़ा इतराज एहे सी के एहे लहर सिखा अंदर हिंदू वाद नाडों अलहैद गी दी सोच नू तकडाई बख्ष रही है कुझ हिंदू तार्मक जथे बंदियां हर दवार दे अखाड़ेयां हिंदू समाजी संस्थामा लहोर ते पिशावर दियां हिंदू सबावा नीम राज सी हिंदू संगठना पंजाब हिंदू कांफरेंस आदी अते हिंदू पक्खी प्रेस वलों खुले आम महंता जो सिख दियां नजरांच गुर्द्वारें अंदर हिंदू करन दे अमल दे वहक बने होई संग दा पाख पूरन सदका सिख लहर दे सिदे रूप च हिंदू विरोधी रुख अक्तियार कार जान दियां संबाव नावा पैदा हो सकतियां संग गांधी नो जेही कलपना तोहीं डार लागदा सि इस कारके वी हो सिख लहर दा रुख हिंदू वादवलों हटा के अंग्रेज हकूमत वाल पौणा चौदा सि इस पिछे उस दियां निरियां फौरी राज सि गंतियां मिंतियां ही नहीं सगों वड़ी युद नी तक सोच का मकादी सि ओस दान तक पदर ते सिख लीडरानू लिखे पत्तरांच उसने वार वार इस गालते जोर दता की जाती तौर ते मैंनू सिखी विच ते हिंदू मात विच कोई फर्क मलूम नहीं हुंदा एहे इको तरम दियां ही वन गियां हन अते होर हिंदूआं ते सिखांच वख्रेवा करना गल्थ है गुरु नानक देव जी जेकर हिंदू नहीं सन ता होर की सन हिंदूवाद एक विशास मुंदर दी तरह है जड़ा सबना नू कबूल कार लेंदा है ते अपने अंदर जजब कार लेंदा है साथ स्तंबर उनिसोचती नू उसने जुगल किशोर बिरला नू लिख्या की जे तुसी सिखांच नू इस गालली राजी कार लवो की सिख तरम हिंदू वाददा ही आंग है ता में नू हरीजना वल्लों अपने आपने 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 सिख सदवाण ते कोई तराज नहीं हो विगा उनिस्तंबर उनिसोचती नू उसने अपने अखबार हरीजन विच डाक्टर बी आर अंबेद कर दी इस गलों लापा किती के ओहो सिखा नू हिंदू नहीं मानदा इसे दोरान 14 नवंबर उनिसोचती नू अमरत कौर नू लिखे इक खत अंदर उसने वकरी सिख पश शान दी तारना विरुद अपने मान दी पडास कड़ देया होयां एहे गुस्ताख शब्द लिखे की गुर्मुखी लिपी विच कोई खास खुबी नहीं है मेरी समझन सार सिखा नू होरना हिंदुआ नाडो निखेडन लई इस दी वी सिंदी वांग ही चूठी काड़ लई गई सपश्ट है की गांदी सिखा नू होरना हिंदुआ दी श्रैनी विच ही शामल कारदा सी उस दे मन्चे सपश्ट सन ओहो सिख तरम नू हिंदुवाद दे विशाल समुंदर अंदर जजब कार लेंदियां इच्छामा पाल रहा सी उस नू पका प्रोसा सी के जेकर सिख लहर नू जो सवेले तक कांग्रस दी अगवाई हेठ ले आजादी दे अंदोलन तों वक्रा वहन बनके चाल रही सी इक वार पार दी आजादी दे संग्राम दी मुखतारा अंदर शामल कार ले जावे ता सिख पांथ दे हिंदू समाज अंदर अपेद होन दा अमल खुद बखुद चाले पैजावेगा इसे ही समय सिख समाज अंदर कुझ अजहियां एहम समाजी राजसी तब्दिलियां वापर गईयां जिना नाल गांदी नों अपनी एहे मनों कामना पुरी करंदे साजगार मौके नसीब हो गए नवी सिख लीडर्शिप नवियां सोचा नवे दस्तूर सिंग सबा लेहर वल्लों सिख जगत अंदर विद्यानों उच्छाहित करंदियां कोशिशां दे सिटे वज़ों सिख नौजवान वड़ी गिंती विच पडाई वाल प्रेरत होए 1911 दी मर्दम शुमारी अनुसार सिख मर्दा अंदर साखर्ता दी दर 9.4 फीस दी सी जद की समुचे पंजाब अंदर एहे 6.3 फीस दी सी हॉली हॉली सिख समाज अंदर एक पड़या गुड़या इलीट वशिष्ट वर्ग विकसत हो गया एहे वर्ग मुखतार ते समाज दियां दर्मियानिया परता चो आया सी इक वक्रे समाज जी ते राजसी वातावरं दी पैदावार हून करके इस वर्ग ने रवाईती सिख लीडर्शिप दी राजसी विचारता रहा ते अचार विहार नू शक अते पड़ चोल दी निगा नाल देखना शुरू का दता अंग्रेज हाकमा दी दया सद पावना ते सर प्रस्ती उते टेक रखन दी बजाए इस वर्ग ने अपने शिक्वेया ते शिकायता दे निप्टारे ते मंगा दी प्राप्ती लई सर गर्म जदो जहददा रा अक्तियार करना शुरू का दता मसले उठदे गए ते उल्जदे गए उसे अनुपात नाल सिख जगत अंदर बरतानवी हाकमा विरुद आउख ते नराजगी वादी गई रवाईती सिख लीडर्शिप दे स्थापत तौर तरिके बे असर अते अ पर संगिक होने शुरू हो गई पुरानी लीडर्शिप कुमलोणी ते नवी पुंगर नी शुरू हो गई इस संदर्ब विच गुर्द्वारा रकाब गंजदा मसला एक एहम मोड बिंदू साबत होया सिख जगत अंदर ले अंदोलनकारी वर्ग ने इस त्यार बरत्यार मसले नूँ हथा बनाके बरतानवी हाकमा विरुद तिखे संगर्ष दा नारा बुलंद का दता इस सद्धे नूँ सिख जगत वल्लों मिलेया पर पूर हुंगारा रवायती लीडर्शिप दे पर बावहीन होन अते उस दी राज सी विचार तारा दे वेला पुगा चुकन दा गूंजवा संकेच सी सिख जनता अपने गुर्दवारें तु लेके अपने खालसा काल्ज अमरे सर तक हर जगां सरकारी दखल दी लानत तों सुर्खरू होना लोच दी सी देश पदर ते तेजी नाल फैल पसर रही राज सी जागरती दा सिख पाइचारे ते खास कार केस दे पड़े लिखे वर्गां ते गैरा असर पैरहा सी पैदा हो रही नवी हालत दे सनमुख इस चिंतन शील वर्ग नू इह एहसास होन लगा कि सिख कौम सिदे रूपच स्यासी खेतर अंदर करम शील होन तों बिना अपने हक का हितना दी राखी नहीं कार सकेगी इस विच्चों सिख पंथ अंदर अपनी नुमाइंदा राज सी जथे बंदी दी लोड़ दा एहसास पैदा होया 3 मार्च 1919 लुद्याने वाले सरदार गजन सिंग जोकी पंजाब विदान प्रिशदा मेंबर सी दी अगवाई हेट लहौर विखे सिख बुद्धी जीवियां दी कमीटिंग होई जिते सेंट्रल सिख लीग नादी निरोल राज सी जथे बंदी स्थापत करने दा निरना ले आ गया 8 दसंबर 1919 अमरिसर विखे डेलिगेट कांफरेंस ने इस जथे बंदी नो बकाईदा रूप दे देता सरदार गजन सिंग इस दे बाननी पर दान बने पर जिमे की अजेहे मामलयाच अक्सर वाप परदा है एहे रवायती तारा नालों संपूरन तोड विछोडा नहीं सी सगों इस दिशा वाल पुट्टेया एक अदूरा कदम ही सी अपनी राज सी विचार तारा ते किरदार विहार पकों सरदार गजन सिंग नवी नालों पुराणी तारा दे वाद करीबी सान उह बरतानवी हाकमा नाल कोई वड़ा पंगा सहेडंतों गुरेज कारन अते लग दीवा उना नाल बना के चलन दी सेध अपना के चलना चाओं दे सान इकता सरदार गजन सिंग उते पंजाब दे लेफटनेट गवर्नर माइकल उडवायर जो जलेयां वाले कांड लई मुख जिम्मिवार सी लई विदाईगी फंड इकठा करन दे दोश लग नाल उस दी व्यक्तिगत साखनू वड़ा तक का लग चुका सी देश पदर ते बान उसर रही राज सी चेतना रवायती लीडर्शिप दी राजनी तक सोच अते सेध नालों तिखे तोड़ विछोड़े दी मांग खड़ी का रही सी अक्तूबर उनिसोवी विच जादल होर विखे सेंट्रल सिख लीग दा दुज्जा अजलास जुड़ेया तां हालत अंदर पिशले साल नालों वड़ी ते महत्तपूरन तब्दिली आचुकी सी सिख कौम दे वड़े हिस्यां दा इथो तक की अंग्रेजां दे कटड हमाईती वरगां अंदर ले कुझ अंशादावी अंग्रेज हाकमातों मों पंग हो चुका सी सिख लीडर्शिप दा जो नवा पोच उबर के सामने आरहा सी हो गांदी दी शक्षियत ते विचारां दा चौका असर को बूलदा सी गांदी सिख राजनीती नू अपनियां युद नितक वियोंतां ते हित्ता मुताबक प्रबावत करन ले सिख लीग दी कांफरेंस मौके उचेचे तोर ते लहौर पुजा कांफरेंस नू संबोधन कारदियां उसने सिख अगुआ नू अपने तार मकसुदारां ले सरकार उते टेक खतम करन दी सला दती गांधी दे प्रबावते प्रेडना हेट कांफरेंस ने गांधी दी अगवाई हेट चाल रही देश व्यापी शांत मैं ना मिलवर्तन लेहर विचे शामल होंदा मता पास कार दता इस नाल सिख लेहर पारदी आजादी दे अंदोलन दी मुखतारा विचे शामल हो गई अते गांधी दियां लम्मे चरदियां मुरादा पूरियां हो गई या इस कांफरेंस अंदर अंग्रेज हाकमा प्रती नर्म रवया रखन वाली पुरानी लीडर्शिप नू राद करके सिखा दी नवी लीडर्शिप अग्याई सरदार गजन सिंग नो हटाके सरदार खटक सिंग स्याल कोट नो सेंट्रल सिख लीग दा नमा प्रदान चुन लिया गया एह सिख लहर ते राजनीती अंदर आया एक अती एहम मोड सी जिसने सिंग सबा लहर वलो नर्दारत कीती विचार तारक मार्ग सेद नो उल्द पुल्द के राख देता पुराणी लीडर्शिप नो लांबे करके जो नवी लीडर्शिप अग्गे आई ओहो हिंदुआ प्रती, कूली, मुसल्माना प्रती, खर्वी अते अंग्रेज हकूमत प्रती करारी सी सिख लहरते राजनिती अंदर एहे मोडा इन्ना सुखाडा शायद संभव ना हुंदा जेकर सिखां दे पाख दी पैरवाई करन लई इंगलेंड दी फेरी ते गया, सिख वफद निराश होके खाली हथ ना परत्या हुंदा चीफ खालसा दवाँ दी कार्जकारनी देक मेंबर सरदार सेवा राम सिंग ने लखनव पैक्टतों फौरी बाद नवंबर 1916 च दवाँ दे सकतर नुक लंमा पत्तर लिखके मांग कीती सी के परशाशन अंदर नुमाइंदिगी दे मसले बारे सिखा दा पर्वा ते जच्वा पक तियार किता जावे अते बरतानिया सरकारनों पेज़ा जावे सेवा राम सिंग ने 1922 विच सुदारा दे मसले बारे सिखा दी पोजीशन दर सोंदा एक किताब चा छाप्या जद लॉर्ड साउथ बोरो दी अगवाई हेठ फ्रेंचाइज कमेटी ते डिवीजन आफ फंक्शन्स कमेटी ने पारदा दोरा करके सबंदत तिरां दे जुबानी पक सुने तसरदार सेवा राम सिंग दुनों कमेटी आगे सिखनों माइं दे वज्जों हाजर हुए अते सिखां दे पाखनों पर बावशाली टांग नाल रख्या पर जद साउथ बोरो कमेटी दी रिपोर्ट 1902 पर काशत होई तां रवायत सिखी लीडर्शिप नू वड़ी ठेस पहुंची इस रिपोर्ट ने नुमाइंदगी बारे सिखां दी मांग नू बेरुखी नाल इस नाल सिख वर्ग अंदर रवायती सिख लीडर्शिप दे मान ते वकार नू वड़ी साथ लगी इस विच्चों ही आखरी यतन वज्जों एक उच पद्री वफ्द इंगलेंड पेजिया गया जुलाई अगस्त 1902 जिसने सबंदत अधकारियां ते असर रसूख वाले होर लोका नू मिलके सिख दे पाख दी जोर नाल वकालत किती सिख दी पर मुख मांग एह सी के पंजाब असंबली ते केंदरी कौंसल अंदर उना दी नुमाइंदगी निश्चित करन लग गया वसों नू पैमाना ना बढ़ाया जावे सगों सिख पाई चारे दी एहमियत हैसि अधि उस दियां सेवावाणनू मुख रख रख जावे नाल ही अंग्रेजियां वल्लों पंजाब किक अब्जाध करन तो पीलां सिख दे रूतबे देश अंदर उना दे मौझूद्धा हित्तानू झाध्या अंधिया अंग्रेजी राजप्रती पुरानियां ते वानों गिंती विच रख्या जावे इस तरह पावें पंजाब अंदर सिखा दी अबादी बारां फीस दी तो वद नहीं सी पर हो पंजाब अंदर सारियां सीटां ते नाम जदगियां चों अपने लई तीजे हिस्से दी मांग का रहे सन पर साउथ बोरो कमेटी ने पंजाब असंबली अंदर सिखा नू 15 फीस दी सीटां देंडी सवाश की ती जो सिखा नू किसे भी तरह मनजूर नहीं सी सिखा दा असली निशाना मुसल्माना नू सवदानक बहुग इंटी दी पोजीशन तों हेठा लोना सी सर फजली हुसैन वलो लिखी के किताब विच एक बड़ा रोचिक जिकर है केंदे हन की जद सिखा नू पुछे आ गया कि उख पंजाब असंबली विच किन्ने हिसे दी मांग का दे हन ता उना फॉरन जवाब दता की ती फीस दी ना चाल जाओ जदुना नू एहे पुछे आ गया कि बस होरता नहीं ओहो कैंदे नहीं नाड ही ती फीस दी हिंदुआ नू देओ ताकि मुसल्मान चाली फीस दी तों वद ना ले सकन एहे वाबतला पामे ठीक इसे शकल च ना वी होया होवे प्रन्तु सिख आगुआ दी पहुचते रवया एन एहो सी पंजाब अंदर अपनी वसों दे अनुपात नालों वद हिस्सेदारी दी मांग दे पक विच ओहो उत्तर परदेश दी मिसाल दा आसरा लेंदे सान जेते मुसल्माना दी वसों पंदरां फीस दी सी जाद के उनानुआ असंबली अंदर एड़ू दुगणी ती फीस दी हिस्सेदारी दती गई सी जाद सिख आगुआ पंजाब अंदर इसे पैटरन ते अपने लेई इकतिहाई सीटां दी मांग कार दे सान ता ओहो इस एहम ताथनू नजर अंदाज कार रहे सान के यूपी अंदर मुसल्मानानू उना दी वसों देनू पात नालों वद हिस्सा देन नाल ना ता उत्थों दा बहो गिंती वर्ग हिंदू काट गिंती विच तब्दील हुंदा सी अते नाही किसे होर काट गिंती वर्ग नाल बे इंसाफी हुंदी सी प्रन्तू पंजाब अंदर हालत सिफ्ती तौरते लग सी इते सिखानू उचेची रयायत देन दा मतलब जाता मुसल्मानानू बहो गिंती दी पुजीशन तों काट गिंती विच तब्दील कार देना सी जा फिर काट गिंती हिंदू वर्ग दी बन दी हिस्सेदारी चों काट कटनी पैनी सी इस उलजनदार स्थिती कारण यूपी वारा फार्मूला पंजाब अंदर लागू नहीं सी हो साकदा इंगलेंड दी आम जनतानू इना पेचीदगियां दी समझ नहीं सी उस सिखान उक बहादर लड़ाकू ते अंग्रेज राजप्रती वफदार कौम वज्जों ही जान दी सी जिसने जांग दोरान अनिका मोर्चियां ते बरतानवी हितां दी राखी लई बेठा कुर्बानिया कीती हैं सान। इस करके सिख वफदनू इंग्लेंड दी आम जनता ते प्रैस वलों काफी हमायत ते हमदर्दी मिली प्रन्तू जित्थो तक बरतानवी हकूमत दा सबंद सी उस वलों सिखान दी एहे मांग परवान कार लेनी किसे वी सूरत संभव नहीं सी दो कारना करके इक तरक अते इंसाफ दे तराजू च तोलेयां सिखान दी समाग विच बौता वजन ते जोर नहीं सी दुज्जा बरतानवी हकूमत चाली लाख सिखान नो खुश करन ले नौ करोड मुसल्माना जोस दे पक्के हमाईती सन नो नराज करन दा जोख हम नहीं सी उठा सकती इस करके पामे बरतानवी हाकमा दे कुझ वर्ग सिखाना दली हम दर्दी राख दे सन अते एडविन मौटैंग ने वी गालबा दुरान वाफद नू हाँ पक्खी होंगा अरे दा प्रबावदत ता प्रन्तू लाख चाओं दे होयां वी उस सिखान दी है मांग पूरी करन दे समरात नहीं सन वाइसराय वलों सेक्टरी आफ स्टेट नू पेजी जवाबी तार अठाई जुलाई उन्नी सो वी विच बरतानवी हकूमत दी समामलेच अंतम पोजीशन स्पष्ट का दती गई सी के सिखान दी है मांग किसे वी हसाब नाल कबूलन योग नहीं बरतानवी हकूमत वलों कोरा जवाब मिल जाननाल सिखान दा खासकार केस दे अंग्रेज पगत हिस्सेयां दा बुरी तरा देल टुट गया आम सिख जनता दे पड़े लिखे दर्मियाने तब के अंदर पहला ही अंग्रेज हकूमत विरोदी रोस ते गुसे दियां पावनावा जोर फार चुकियां सन रवाइती अंग्रेज पगत वरगा दे कुझ हिस्सेयां दा बुर्तानवी हाकमत विश्वाच उठ जाननाल सिख पाई चारे अंदर सरकार विरुद एक आम हवा जही बाण गई इस नाल रवाइती सिख लीडर्शिप दी पोजीशन बेहद कमदोर पै गई उसनो अजेवी इह पर्म बनेया रहा कि इह सिर्फ पारदी सरकार ही है जो सिख मंगा मनन दे राविच रोडे अठकार ही है जाद कि बरतानवी सरकार ते उत्थों दी आम जनता दा सिख मंगा प्रती रवया हमदर दी वाडा ते हाँ पक्षी सी रवायती लीडर्शिप दी इस कटना करमतों दरुस्त सटे ना कड सकन दी इस कमदोरी ने उस दी होनी लग पग तै करदती कटनावा दा वहन इस गाल दा गूंजवा संकेत दे रहा सी के इस लीडर्शिप दे ते उस वल्लों अपनाई राजनी तक सेद दे दिन पुग चुके सन नवी लीडर्शिप वल्लों स्टेज संबालन दी रस्मी कारवाई ही बाकी रह गई सी जो सेंट्रल सिख लीग दे लहौर विखे हुए दुज्जे डेलिगेट इजलास अक्तूबर उनिसोवी विच पूरी कार ले गई सिख वफद ने वापस पंजाब पर्त के जो लिखती रिपोर्ट पेश किती उस विच्चों उना दी ओक निराष्टा ते बे उमिदी साफ चलक दी सी उनाने सिख नू पुराणी सोच ते पुराणी कार्ज नीती तों हटके नवी हालत नू समझन कोखन ते इस अनुसार अपनी नवी रण नीती तै करन्दा सुजादता बरतानवी हाकमातों पर उसा ते चाक खतम हो जान नाल खुदरवाइती लीडरशिप दे कुझ हिसे आंदर अपने देश दे लोका नाल जोडन अते होरना तार्मक फिर्क्यां दे लोका नाल संगरामी सांजा गंडन दी लोड दा एहसास पैदा होया सिखादी मुसलिम वर्गनाल अजे ही सांज दी कोई गुंजाइश नजर नहीं से आंदी क्योंकि नुमाइंदगी सबंदी सिखादी पर मुख मंग सिद्धी मुसलिम हित्ता उत्ते मार कार दी सी असल विच मुसलिम सिख रिष्टे नु कई गलना पर बावित कार रही सांज एक मुगल राज दुरान सिख कौम ते मुसलिम हाक मवर्ग विचकार जो खूंदील की रवाग गई सी हो मनुव ग्यानक पदर ते अजे वी अपना असर काइम राख रही सी दूज़ा सिख लीडर्शिप दी अन्नी मुसलिम विरोता मोड में रूप विच मुसलिम पाईचारे अंदर सिख विरोती पावनावा नु बढ़ ते उतेजना महिया कार रही सी तीज़ा सिख मुसलिम रिष्टे अंदर सावतों टैंटे वाड़ा मसला सी पंजाब जिस ते मुसल्मान अपनी बहुग इंटी वस्तों दे सिर ते दावा जता रहे सान ते जिस नाल खासा पांथदियां जेहिया इतिहास की यादां ते पावनात मक सान जा जुड़ियां ह याँसान की ओहो इस उत्ते किसे शरीक दावे नू किसे वी सूरत परवान करन लई त्यार नहीं सी मड़क दी जिन्दगी जियोंड लई खासे ने जिस तरती उते पूरी एक सदी मुगल शाही दे जुल्मा दे वैशी चखेडियां अगें अपनी हिक डार खी हुवे अते जिस मिटी दे जर्रे जर्रे ते उस दी कुर्बानी ते सूरम गती दे गौरव में निशान उकरे प पंजाब दे तक्त ते टिकी किसे गैर दी नजर पंथ कोड़ों सेहन नहीं सी हुंदी सिख मुस्लम रिष्टे अंदर लिया इना गुंजलानों सुल्जाओना उक्का ही नाममकिनता नहीं सी पर इस दे वास दे दोनों वर्गां दी राजसी लीडर्शिप अंदर अहला दर जे दी सूज सियानप दूर द्रिष्टी ते नीती वानता लोडिंदी सी प्रन्तू ऐलन कैंपल दे शब्दाज बदकिस्मती एह सी के दोमें फिर्कियां दे नेता छोटे आदमी सन जीना नूँ वड़े मसले सुल्जाओन दा कम सौंपया गया सी सो इंगलेंड तो पर ते सिख वफदवलों सिखानू होरना वर्गा दे लोका नाल जोडन दी दती जा रही सलादा इक मातर अर्थ हिंदू वर्ग नाल जोडना सी एह सोच सिख लीडर्शिप नू बदोबदी कांगरस दी चोलीच ले जान दी सी रवायती सिख लीडर्शिप मनो अजेहा ना चोंदी होई विस सोच नू तकडाई बख्ष रही सी वफद ने जो रिपोर्ट दती अतेस दे मेंबरा ने जिमें प्रेस अंदर अपने विचारां ते जजबातां दा खुल के पर गटावा किता उस नाल सिख जनता दा बरतानवी हाकमा तों सर्फ प्रोसा ही नहीं उठया सगोंस नू बरतानवी हाकमा दे विहार ते वतीरे विच्चों विश्वाश कातवरगी गाल जापी जिस नाल उस अंदर अंग्रेज हकूमत विरुद रो ते गुस्चे दी व्यापक लहर पैदा होतरी कल तक अंग्रेजां दा जासगान कारदे रहे सिख अखबारां अंदर अंग्रेजां विरुद खुल के गुस्चे परे लेख लिखे जान लगे अमरे सर्तों छपन वाले बीर ने अपने स्ताई गस्ट उन्नी सो वीद अंक्च अंग्रेजां विरुद इस तरह पडास कड़ी सिखा ने अंग्रेजां लई की नहीं किता हो अपने आपनों बरतानवी सरकार दी सज्जी बां समझ दे सन पर की बरतानवी सरकार भी उननों अपनी सज्जी बां समझ दी है वाफद दे तजर्बे ने दखा दता है की यूर्पी राजनीती अंदर सब्याचार ते किवदार खुद परस्ती दाही दुज्जा नाओं है सरकार समझ दी है की वादे सर्फ करन लई हुंदे हन न बाउन लई नहीं सरदार उजल सिंग ने बंबे क्रॉनिकल नाल एक इंटर्विव विच केहा की सिखादा अंग्रेज अफसर शाही तों सारा प्रोसा जानदा रहा है जाद उसनों गांदी दी नामिल वरतन लहर बारे सुआल किता गया ता उसता जवाब सी के बरतानवी हकूमत जिमें सिखादा नाल कीते इकरारा तों शर्याम फिर गई है उस नाल सिखादे रवईये च पक नाल तब दिली आवेगी ते ओहो नामिल वरतन लहते जरूर गंबीर ता नाल गौर करनगे इस इंटर्विव दा व्यापक पदर ते परचार परसार होया सरदार सेवा राम सिंग ने वी अंग्रेजा नू राज के कोसे आ खालसा एडवोकेट ने अक्तूबर 1902 विच अपने एक संपाद की राही रवायती सिख वरगादियां पावनावा दा इंज पर गटावा कीता जो बे उमीदी कौम पहला ही महसूस कार रही सी वफ्त दे मेंबरा दी सपष्ट ब्यानी ने उसनों होर जर्बा देदतियां हन अते इहे बे उमीदी बिना शाकते सुबावक ही अपने पर गटावे दा कोई ना कोई रा लबेगी हो साकत है सिख कौम वी मेंदांच नितरावे जो की बड़ी पश्टावे वाली गाल होवेगी इस संपादगीतों कुछ दिन बाद ही वी अक्तूबर नू सिख लीग ने अपने दुझे शैशन विच ना मिलवरतन दे पाख जमता पास कार दता अर्थात सिख कौम ने आखर नू मेंदांच नितरंदा फैसला कार ही लिया सरदार सेवा राम सिंग ने अप प्रतानवी हाकमा नू अगाउं ही खबरदार कार दता सी जद उसने अपने सुधारां वाले किताब जे विच लिखिया सी के मैं सुधारां दे मसले ते सिखां दरवाद रही बेचैनी देखी है जिना को देखन ली अक्खां सुनन ली कन ते अनुमान लौन ली नरोय ते नरलेप दमाग हन उननो इस बारे सोचना चाहिद है माइकल उडवायर ने लिखिया है कि 1919 विच उसनो एक सिख सरमाइदार ने एहे नहोरा मारया सी के अजेही सरकार जिस्तों इस दे दोस्ता नू कोई उमीद नहीं ते दुश्मना नू कोई पै नहीं आखर किन्ने को दन चाल साकती है इस टिपनी चों सिख अंदर पसर रही बे उमीदी ते बे चैनी दी साफ चलक मिल दी है सेक्टरी आफ स्टेट वलनों पारत अंदर वाईस राई नू पे जी 12 नूबंबर 1902 दी तार अते इस दे जुआब विच पारत दे सकतर वलनों 15 नूबंबर नू पे जी गई तार विच सिख जगत दी सोच ते रौ अंदर आई इस तब दिली ते हैरानी ते चिंता गया दोनों तारां तों एक गल साफ हुंदी है कि जाता हाकमा नू मसले दी समझ ही नहीं सी आ रही अते जा फिर उना दी समझन दे विच बौती रुची ही नहीं सी पारत दे सकतर ने ता इनना कैके ही गल न बेड़ दती के सिख हमेशा ही जल्दी तैस्च आ जान दे हन अत दे वार वार दमागी फतूर दा शिकार हो जान दे हन पंजाब दे गवर्नर जनरल एडवर्ड मेकलागन नू ता समस्या दी उक्का ही समझ नहीं सी पैर ही उसनू परम सी के उसने गुरपुर्बा ते छुटियां आदी करके समुचे सिख पाई चारे नू मो लेया हुया है इस करके उसने ग्रैस कतरों पेजे अपने जवाब विच एह कसी पटी हुकमराना तारना दोहराई के सिखता सरकार ना सुखा में सबंद रखना चौन दे हन प्रन्तु एह दूसरे पाई चारे यां दे कुछ गल्थ अंसर अर्थात कांगरसी ही हन जो उननू पुठी पट् उस दा कहना सी के सिखा दी कोई समस्या नहीं सारी कांगरसीया दी शरारत है इस दे जवाब विच सिख अख़बार एह कैर है सान की ओहो कोई बच्चे नहीं जो गुर्पुर्बा ते छुटियां वरगे खिड़ा ओनिया नाल पर्च जानगे अक्तूबर उनिसो वीच दिली दे चीफ कमिशनर ने ग्रैस कतर नू पे जी अपनी पंदर वाडा रपोर्ट विच एह दास पाई के सिखा दे कुछ हिस्सया ने शायद इंगलेंड च सिख वफद दी नाकामी दे सिटे वजों कोई नवा छेडा छेडन दी नीत नाल पुराने मसले नू मुढ तूल देनी शुरू कर दती है 1903 विच गोल में इस कान्फरेंस अंदर वी सिख नुमाइंदया ने सिख वफद दी इंगलेंड फेरी दे दुरपा आग पूरण नतीजेया नू अकाली लहर दे फुन्टारे लई वड़ा का रंदस्या सो एहे सी ओहो पिछो कड जिस चोंगर द्वारा सुधार लहर दा आगमन होया ते इस दे गांदी दी अगवाई हेठले आजादी दे अंदोलन ना संजोग दा सबाब जुड़या सो आज जैसी एहे किताब पना नंबर पच्वंजा तक ही पढ़ांगे इजाज़त देव वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतिफ